हाई एव्रिवन वेल्कम बैक तो माई योट्यूब चैनल ग्लैम सीक्रिट्स और मैं हूं आर्थी शर्मा फ्रिंट्स मेरे पस काफी सारे मेसेज़े आये थे इस ब्लाउंस के साथ पल्लू को सेट करने का आप टिप्स बताए कि पिन को किस तरीके से इंसर्ट कर किया जाता है तो ये वीडियो इसी से रिलेटिड है आईए स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले आप देख सकते हैं मैंने साड़ी यहाँ पर पूरी तरीके से पहन ली है अभी पल्ला सेट करना बाकी रह गया है प्लीट्स कमर की बन चुकी है तो जो हमने पल्ला है वो ले लेना है और पल्ले की प्लीट्स बराने शुरू करनी है अगर आपको प्लीट्स बरानी नहीं आती है तो मैं आपको टिप दे देती हूँ कि आप हमेशा प्लीट्स जो है वो पल्ले की उल्टी साइड से बनाना शुरू करें सीधा साइड आपके साइड होना चाहिए और उल्टा दोसरे के सामने होना चाहिए फिर अपने रिंग फिंगर और थम का यूज करना है बैक साइड पे और मिडल फिंगर और जो पॉइंट फिंगर होता है उसका यूज करते हुए प्लीट्स बनाना शुरू करें ये कर लेने के बाद आपको प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है आप ज़रूर एक बर प्रैक्टिस किया करें जब आपकी practice हो जाएगी आपको pleats बनाना easy हो जाएगा आप इसके लिए दुपटे का भी use कर सकते हैं यानि चुननी का भी use कर सकते हैं मैंने सारी pleats arrange कर ली है अब आते हैं हम इसके main part पर जिसके लिए मैंने ये video बनाई है कि ब्लाउंस में सेफटी पिन से पल्लू को कैसे सिक्यूर किया जाता है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने अपने जो पल्ला है उसको ब्लाउंस के साथ पकड़ लिया है और ऐसे ट्विस्ट कर दिया है आपको मैं बताना चाहूंगी जो ब्लाउंस होता है उसका जो दूसरा जो जॉइंट होता है उस वाले पार्ट को पकड़ के हमें ट्विस्ट करना है और सेफटी पिन जैसे मैंने लिया है उसको मैंने एक साइट से इंसर्ट कर दिया है देखे आपको दिखाई दे रहा होगा I hope फिर उसको मैं पुश करूंगी और दूसरी साइट से मैं सेफटी पिन को निकालूंगी जैसा कि मैं आपको दिखा रही हूं जब वो निकल जाएगा तो मैं safety pin को लगा लूँगी और फिर blouse के साथ जो मैंने twist किया था blouse को उसको मैं सीधा कर लूँगी ये एक बहुत ही easy तरीका है और अगर आप एक पर practice करेंगे तो आपको आ जाएगा जब आप blouse के साथ पले को secure कर रहे होते हैं तो आपको बस ये दिहान रखना है कि आपको पहले blouse के upper वाले part को twist कर लेना है pleats के साथ फिर safety pin है उसको insert करना है फिर push करना है और जब push करते हैं तो safety pin बहार की तरफ आजाती है and then आपका जो safety pin है वो secure होने के लिए ready हो जाता है और आपका पला set हो जाता है तो इसी तरीके से ये जो safety pin हम है वो blouse के साथ लगाते हैं I hope आपको जो मैंने बताया वो clear हुआ होगा ठीक है अगर नहीं clear हुआ हो तो please मुझे जरूर बताना comment करके ठीक है मैं आपके लिए दुबारा से एक पर दुबारा से इस प्लीट की प्लीट बनाने की और pin secure करने की वीडियो लेके आउंगी बट आप मुझे comment करके जरूर बताना ठीक है I hope आप लोगों के वीडियो पसंद आई हो और वीडियो पसंद आई तो इसे like करना बिल्कुल भी मत बोलना और share जरूर करना अभी तक के लिए इतना ही मिलती हो next video में till then bye क्संदु आपिवों